इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, अगर आपके पास Realme का कोई सा भी फ़ोन है तो उसमें आप Screen Lock kaise laga सकते हैं। तो वीडियो ध्यान से देखते रहिए। इसके लिए सबसे पहले आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स में चले जाएं और, और यहाँ पर आप स्क्रॉल करेंगे तो आपको दिखाई देगा Password and biometrics, इसे क्लिक करके ओपन कर लें। अब यहाँ पर आपको दिख रहा होगा सेट lock screen password, इस पर क्लिक कर लें और यहाँ पर आपको पाँच सेकंड वेट करना है। इसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक कर लें। अब यहाँ पर आप, अ, Password कोई भी एक PIN Password सेलेक्ट कर लें। तो यहाँ पर मैं एक से पाँच तक सेलेक्ट कर लेता हूँ और यूज़ पे क्लिक कर देता हूँ। एक और बार वही Password डाल के इसे वेरीफाई कर देते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे पूछ रहा है ऐड फिंगरप्रिंट, अगर आपको फिंगरप्रिंट ऐड करना है तो ऐड कर दीजिए या फिर आप उसे बाद में ऐड कीजिएगा। ठीक है, अब यहाँ पर आप, आपका Password यहाँ पर देखिए लग गया है। तो इस तरीके से आप इसमें Password लगा सकते हैं। यहाँ पर आप Password इंटर करेंगे तो अब आपका फ़ोन खुलेगा। ठीक है।